radhe radhe सभी को। आजकल सबके घर के अंदर लड्डू गोपाल जी विराजमान होते हैं, पर कुछ लोगों को नियम नहीं पता होते हैं कि हमें लड्डू गोपाल जी के लिए विशेषतर क्या-क्या नियम होने चाहिए। तो आज हम इसी के ऊपर चर्चा करेंगे। तो पहला नियम जो है, प्रथम तो यह बात मन में बैठाना बहुत आवश्यक है कि जिस भी घर में लड्डू गोपाल जी का प्रवेश हो जाता है वह घर लड्डू गोपाल जी का हो जाता है। इसलिए मेरा घर का भाव मन से समाप्त हो जाना चाहिए। अब यह जो घर है वो लड्डू गोपाल जी का हो चुका है। दूसरा है, दूसरी विशेष बात यह है कि लड्डू गोपाल जी अब आपके परिवार के सदस्य हैं। तो सत्य तो यही है कि आपका परिवार लड्डू गोपाल जी का परिवार है। अंततः लड्डू गोपाल जी को परिवार का एक सदस्य का स्थान प्रदान कीजिए। जैसे कि हम अपने बच्चों को आ, कहते हैं कि ये हमारे घर का आ, वंश है जो भी है, तो ऐसे ही हम अपने बच्चे को स्थान प्रदान करें। तीसरा है, परिवार के सदस्य की आवश्यकताओं के लिए अनुसार ही लड्डू के आवश्यकताओं का ध्यान रखें। आप जैसे अपने परिवार की क्या परिवार के लिए करते हैं कि हमारे परिवार के लोगों को किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है, ऐसे ही हमें लड्डू गोपाल जी के हर चीज़ का सामान का विशेष तर ध्यान रखना चाहिए कि हमारे लड्डू गोपाल जी को क्या क्या चीज़ें की आवश्यकता है। चौथा है आ, कि यह कि लड्डू गोपाल जी किस विशेष ताम झाम के भूखे नहीं हैं। लड्डू गोपाल जी सिर्फ और सिर्फ प्रेम के भूखे हैं, भाव के भूखे हैं, उसके अलावा उनको कुछ नहीं चाहिए। बस उनसे प्रेम करो, भाव से उनसे बातचीत करो और मतलब जितना भी भाव है वह अर्पित करिए, वह उतना आपको वापस से भी ज़्यादा आपको देंगे। इसीलिए लड्डू गोपाल जी को बहुत प्रेम करें। पांचवा है, प्रतिदिन प्रातः लड्डू जी को स्नान अवश्य कराएं, किंतु स्नान कराने के लिए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जिस प्रकार घर का कोई सदस्य सर्दी में गर्म पानी वह गर्मी में ठंडे पानी से स्नान करता है, उसी प्रकार ही लड्डू गोपाल जी के स्नान के लिए मौसम के अनुसार चयन शयन करें। स्नान के बाद प्रतिदिन धुले वस्त्र ही लाला को पहनाएं। कैसे, जैसे गर्मी आ जाती है तो भी हम अपने लाला को ठंडे पानी से ना नहला के हल्का गुनगुना सा पानी होना चाहिए, क्योंकि हमारा लाला छोटा है तो छोटे बच्चे को तो हम वैसे भी ठंडे पानी से नहीं नहलाते हैं। और सर्दी आ जाए तो निवाए पानी से आप लोग नहलाएं। गर्मी के अनुसार गर्मी के कपड़े पहनाएं, सर्दी के अनुसार सर्दी के कपड़े पहनाएं। छठा, जिस प्रकार आपको भूख लगती है उसी तरह हमारे लड्डू गोपाल जी को भी भूख लगती है। उनका भोजन ध्यान रखें। भोजन के अतिरिक्त सुबह नाश्ता और शाम को चाय नाश्ता आदि हर चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें। कान्हा जी को हर दो से तीन घंटे के अंदर कुछ ना कुछ ज़रूर दें, क्योंकि छोटा लल्ला है तो उसको भूख बहुत ज़्यादा लगती है। सातवां, घर में कोई भी खाने की वस्तु आए, लड्डू जी का हिस्सा सबसे पहले निकालना है, चाहे कुछ भी चीज़ आए। और सबसे बड़ी बात है, आप घर में कुछ भी लेकर आए तो सबसे पहले लड्डू गोपाल जी के ही समक्ष उसको रखना है कि जैसे लाला का ही सबसे पहले स्पर्श कराना है उन चीज़ों को। आठवां, प्रत्येक मौसम के अनुसार लड्डू जी के लिए सर्दी गर्मी से बचाव का प्रबंध करना चाहिए। मौसम के अनुसार वस्त्र पहनाने चाहिए। जैसे कि मैंने पहले कहा था आपको, गर्मी है तो गर्मी के अनुसार कॉटन के कपड़े पहनाएं और अगर सर्दी है तो सर्दी के अनुसार ऊनी कपड़े, बहुत मुलायम सॉफ्ट कपड़े पहनाएं, जैसे हम अपने शिशु को पहनाते हैं। ठीक है। ग्यारहवा, लड्डू गोपाल जी से कोई ना कोई नाता अवश्य कायम करें, चाहे वह भाई का हो, पुत्र का हो, मित्र का हो, गुरु का हो, आदि कोई भी क्यों ना हो। जो भी नाता लड्डू गोपाल जी से बनाएं उसको प्रेम पूर्वक निष्ठा से निभाएं। ज़्यादातर लोग जो हैं अपने बच्चे के साथ में हमेशा पुत्र का रिश्ता ज़्यादा निभाते हैं, तो उसी के लिए अपने लड्डू गोपाल जी को कुछ ना कुछ नाम या कुछ ना कुछ आ, नाता उनसे जोड़े, चाहे वो पुत्र के रूप में जोड़ें या भाई बहन, जो भी आपके उससे जोड़ना है वो आप आप देख लीजिए। बारहवां, अपने लड्डू गोपाल जी को कोई प्यारा सा नाम दें। इतने सारे हमारे लड्डू गोपाल जी के नाम है, कोई सा बहुत अच्छा सुंदर सा नाम आप रख सकते हैं अपने लड्डू गोपाल जी का। मेरे लाला का नाम है कान्हा, Madhav, केशु, बहुत सारे लाला हैं मेरे पास में, तो सबके नाम अलग अलग हैं। और तेरहवा है, लड्डू गोपाल जी से प्रेम पूर्वक बातें करें, उनके साथ खेलें। जिस प्रकार घर के सदस्य को भोजन कराते हैं उसी प्रकार लड्डू गोपाल जी को प्रेम पूर्वक सबसे पहला जो भोजन है वह लाला को कराएं। जैसे ही आप सबसे पहले खाना बनाएं तो लड्डू गोपाल जी की थाली सबसे पहले जानी चाहिए, उसके बाद वह जो खाना है वह सारे भोजन में मिला के पूरे परिवार को प्रसादी देनी चाहिए। और सबको यही कहना चाहिए कि ये भोजन नहीं, ये हमारे ठाकुर जी की प्रसादी है, तो ग्रहण करिए। ठीक है। चौदहवा है, प्रतिदिन रात्रि के रात्रि में लड्डू गोपाल जी को शयन अवश्य कराएं। जिस प्रकार एक छोटे बालक को प्रेम से सुलाते हैं उसी प्रकार अपने लल्ला को सुलाएं। ऐसा नहीं है कि अपने लल्ला जी को प्रेम पूर्वक ना सुलाएं, बिल्कुल लोरी वोरी सुना के और थपथपा के अपने लल्ला को सुलाएं, क्योंकि मेरा नटखट है, मेरा बालक बहुत नटखट है, ये जल्दी से सोता भी नहीं है। पंद्रहवा है, प्रतिदिन प्रातः प्रेम पूर्वक पुकार कर जगाएं। कैसे? जैसे हम अपने बच्चे को उठाते हैं। मेरे बेटे का नाम है चीकू, चीकू उठ जाओ मेरे बच्चा, बाबू उठ जाओ, ऐसे करके अपने लल्ला को उठाएं। तो मैं अपने लल्ला को उठाती हूँ, कान्हा मेरे बच्चा उठ जा, सोना बेटा उठो, ऐसे करके ही अपने लल्ला को उठाएं। ठीक है।
सत्रवा, यूँ तो प्रत्येक जन्माष्टमी पर लड्डू गोपाल जी का पूजन धूमधाम से होता है, किंतु यदि आपको यह तिथि पता नहीं है जिस दिन लड्डू गोपाल जी ने आपके घर में प्रवेश किया था, उसी तिथि को लड्डू गोपाल जी के जन्मदिन के रूप में मनाया करें। प्रतिवर्ष उनका जन्म जरूर जन्मदिन ज़रूर मनाना चाहिए। जिस दिन आपके घर में लड्डू गोपाल जी आए थे उसी ही दिन से हर साल अपने लल्ला का जन्मदिन बहुत प्यार और श्रद्धा से मनाना चाहिए। और हमारे लल्ला को आ, केक सब चीज़ें मंगाएं और उसके बाद में खिलौने मेरे बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद हैं तो लड्डू गोपाल जी के लिए खिलौने लेकर आया करें और श्रद्धा पूर्वक के साथ में उनसे उनके साथ में खेला करें जैसे अपने बच्चे के साथ में खेलते हैं, ठीक है। और दूसरा, हमारे लाला को मैंने बताया खिलौने बहुत ज़्यादा पसंद हैं, छोटे छोटे बच्चों के साथ में खेलना हमारे लाला को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इसीलिए लड्डू गोपाल जी का विशेष तर हर चीज़ का ध्यान रखना हमारा कर्तव्य बनता है। और इसीलिए लड्डू गोपाल जी एक बहुत छोटा शिशु के रूप में हैं। तो देखो, शिशु की सेवा जो होती है वो ऐसे ही होती है जैसे हम अपने छोटे से बच्चे की करते हैं जब वो पैदा होते हैं। तो हमें अपने लल्ला का बहुत विशेष तरह से हर तरीके से ध्यान रखना चाहिए कि हमारे लाला को क्या चाहिए है, क्या नहीं चाहिए, किस चीज़ की ज़रूरत है, किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब बहुत सारे लोग इस चीज़ का क्वेश्चन करते हैं कि दीदी हमको नहीं पता चल पाता है कि लाला को किस आ, लाला को क्या बात करनी है, हम उनके भाव नहीं समझ पाते। भाव समझने के लिए सबसे ज़्यादा पहले उनके साथ में दोस्ती होनी चाहिए, प्रेम होना चाहिए, भाव होना चाहिए। जब तक आपके अंदर ये चीज़ नहीं आएगी आप लड्डू गोपाल जी के भाव बिल्कुल भी नहीं समझ पाओगे। तो इसीलिए पहले अपने लल्ला से प्रेम करना सीखें, भाव भाव लेकर आएँ लड्डू गोपाल जी के लिए। जब तक ये नहीं आएगा आप उनके भाव को समझ ही नहीं पाओगे। अब जैसे मेरे लल्ला हैं, मैं अपने लाला की हर चीज़ समझ जाती हूँ कि मेरे लल्ला को क्या चीज़ चाहिए, कब उसको मेरे पास में आना है, कब उसको क्या चीज़ चाहिए क्या नहीं, वो सब मेरे को समझ में आता है क्योंकि मैं अपने लाला को बहुत अच्छे से समझ चुकी हूँ। या ये समझ लीजिए कि हरि ने मेरे ऊपर कृपा कर दी है तो मैं इनके भाव समझ पाती हूँ। कहते हैं ना, हरि जिसके ऊपर कृपा करते हैं वही हमारे लल्ला, हम अपने लल्ला के भाव समझ पाते हैं, वरना हर कोई है कि जो नहीं समझ पाते हैं। इसीलिए अब जैसे सर्दी का मौसम आ चुका है तो सर्दी जो है अब लल्ला को किस तरीके के कपड़े, ऊनी कपड़े पहनाएं। बहुत ऊन जो अगर अपने हाथों से वस्त्र बना रहे हो तो बहुत सॉफ्ट ऊन आती है, जैसे कि मैंने पहनाई हुई है अपने लल्ला को, आप देख सकते हैं। तो मैंने जो अपने लल्ला को पहनाई है ये बहुत सॉफ्ट ऊन है कि जो बॉडी में नहीं काटेगी और बहुत तो मतलब ना ही कुछ दिक्कत होगी लाला को। बहुत सॉफ्ट ऊन है, ना ही चुभेगी, अच्छी ऊन है। तो इसीलिए हर चीज़ जो है, चाहे वो गर्मी का कपड़ा हो चाहे वो सर्दी का कपड़ा हो, इसी विशेष तरह का आप ध्यान रखें कि अपने लल्ला को कोई कष्ट ना हो, किसी भी तरीके से लल्ला को कष्ट ना हो। उसी तरीके से आप वस्त्र लेके आए, क्या चीज़ अपने लल्ला के लिए चाहिए, चाहे वो खाने की हो, और अपने लल्ला को सात्विक भोजन ही दे। प्याज लहसुन इन सब चीज़ों का प्रयोग ना करके और अच्छे से प्रेम पूर्वक रहें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे सभी।